Hello friends, welcome to my channel Question है, 3 consecutive integers are such that when they are taken in increasing order and multiplied by 2, 3 and 4 respectively they add up to 74 3 consecutive integers लिया गया है इसमें और उसको increasing order में लिखते हैं और उस increasing order में लिखने के बाद उसको 2, 3 और 4 respectively से multiply करते हैं और multiplication के बाद जोडने पर उनको 74 आता है तो 3 consecutive integers लिखते हैं X, X plus 1 और X plus 2 हो गया और यह increasing order में भी है X, X plus 1 और X plus 2 इसको कितना से multiply करना है? 2 से इसको 3 से और इसको 4 से multiply करना है तो 2 से multiply करें तो कितना हो जाए? 8 इकल टू 74 हो गया 2 X, 3 X और 4 X यह जुट जाएगा तो कितना हो गया? 9 X plus 3 प्लस 8 कितना हो गया? 11 इकल टू 74 अब इधर प्लस है राइट हैंड साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा? माइनस तो 9 X इकल टू कितना हो गया? 74 माइनस 11 ब्रावर 63 हो गया तो X और आख कितना हो गया? 63 डिवाइड बाइड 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 नाइन 9 से 36 कर जाएगा तो कितने बाइड सेवन टैंस तो यह कितना हो गया? 7 तो X का बेलू कितना हो गया? 7 तो X ब्रावर कितना हो गया? X ब्रावर 7 X प्लस 1 ब्रावर कितना हो गया? 7 प्लस 1 ब्रावर 8 X प्लस 2 ब्रावर कितना हो गया? 7 प्लस 2 ब्रावर 9 तो जो नंबर्स निकालना था था फाइंड इस नंबर्स वो क्या हो गया आपका आंसर यह तीन हो कॉंजिक्टिव इंटिजेस हैं इसमें दो से इसमें तीन से इसमें चाहर से मल्टिपलाई करने पर और अगर आप इसको जोड़ेंगे इसका सम कितना हैगा 74 कि